नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. रुक करेंगे देश और दुनिया की तमाम खबरों की तरफ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक्टिंग के माध्यम से दर्शकों के दिल में जगह बनाने वाले कलाकारों Arvind Trivedi और Ghanshyam Nayak के निधन पर बुधवार को शोक जताया और त्रिवेदी ने प्रसिद्ध टेलीविजन शो रामायण में रावण की भूमिका निभाई थी, जबकि नायक ने लोकप्रिय शो Taryak mehta oolta chashma में Natku chacha का किरदार भी निभाया। और PM Modi ने ट्वीट किया कि पिछले कुछ दिनों में हमने दो प्रतिभावान कलाकारों को खो दिया, जिन्होंने कला के माध्यम से लोगों का दिल जीता। Ghanshyam Nayak को उनकी बहुआयामी भूमिकाओं, खासकर लोकप्रिय शो Taryak mehta oolta chashma के लिए याद किया जाएगा और वह बेहद ही सरल और सौम्य थे। और एक अन्य ट्वीट में PM Modi ने कहा कि हमने Arvind Trivedi को खो दिया, जो न सिर्फ एक असाधारण कलाकार थे बल्कि जनसेवा के लिए तत्पर रहते थे। टीवी शो रामायण में उनकी भूमिका को आने वाली पीढ़ियां भी याद करेंगी और दोनों ही कलाकारों के परिजनों और प्रशंसकों के प्रति मैं संवेदना व्यक्त करता हूं। और वहीं लखीमपुर की घटना पर जारी सियासी कोहराम के बीच गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा आज दिल्ली पहुंचे और अजय मिश्रा ने गृह मंत्री अमित शाह के घर मुलाकात कर ली और पूरी की और घटना को लेकर सफाई पेश की और दोनों के बीच करीब 20 मिनट तक ये मुलाकात चली और अमित शाह ने अजय मिश्रा से जांच में सहयोग देने का निर्देश भी दिया। और लखीमपुर की घटना के बाद पहली बार अजय मिश्रा दिल्ली आए हैं और वहीं लखीमपुर खीरी में हिंसा के दौरान अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा पर किसानों पर जीप से कुचलने का आरोप है और इस घटना के बाद से विपक्ष लगातार बीजेपी, अजय मिश्रा और योगी सरकार पर हमलावर है। और वहीं किसान नेता राकेश टिकैत ने भी अजय मिश्रा की बर्खास्तगी और आशीष मिश्रा की गिरफ्तारी की मांग की है। और लखीमपुर हिंसा केस में विपक्ष भले अजय मिश्रा टेनी को मंत्रिमंडल से हटाए जाने की मांग कर रहा हो, लेकिन सूत्रों के मुताबिक उनकी कुर्सी बची रहेगी और सरकार के उस सूत्रों के मुताबिक इस पूरे मामले में अजय मिश्रा की कोई भूमिका नहीं। और सूत्रों ने यह भी कहा कि उनके बेटे की भी इसमें कोई भूमिका नजर नहीं आ रही है और सूत्रों के मुताबिक ऐसी सूरत में विपक्षी दलों की मांग नाजायज हो जाती है। और वहीं यूपी सरकार ने राजनीतिक नेताओं को लखीमपुर जाने की इजाजत दे दी है और कांग्रेस नेता राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के अलावा आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह को भी लखीमपुर जाने की मंजूरी दी गई है। लखनऊ जाने के लिए थोड़ी देर पहले राहुल गांधी दिल्ली एयरपोर्ट से निकले और राहुल के साथ पंजाब और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भी जा रहे और तीनों कांग्रेस नेता लखीमपुर के पीड़ित किसानों के परिवार से मिलेंगे। और यूपी सरकार के गृह विभाग ने बताया कि राज्य सरकार ने कांग्रेस नेताओं राहुल गांधी, प्रियंका गांधी समेत सभी राजनीतिक दलों को लखीमपुर जाने की अनुमति दे दी है।
लखनऊ एयरपोर्ट से लखीमपुर खीरी के लिए कांग्रेस नेता राहुल गांधी का काफिला निकल चुका है और उनके साथ पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी और छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल मौजूद है। और इससे पहले लखनऊ एयरपोर्ट के अंदर राहुल गांधी धरने पर बैठ गए और उनका आरोप था कि प्रशासन उन्हें लखीमपुर खीरी जाने नहीं दे रहा है। और कांग्रेस ने कहा कि पहले राहुल गांधी को जाने की इजाजत दी गई, लेकिन अब प्रशासन की तरफ से नई-नई शर्तें रखी जा रही हैं। और कांग्रेस के मुताबिक राहुल गांधी को प्रशासन यानी पुलिस की गाड़ी में बैठकर जाने के लिए कहा जा रहा था। और पार्टी के प्रवक्ता अखिलेश सिंह ने कहा कि जब राहुल गांधी प्रशासन की सुरक्षा में ही जा रहे हैं तो पुलिस की गाड़ी में बैठकर जाने के लिए क्यों कहा जा रहा है। और वहीं राहुल गांधी ने कहा कि हम अपनी कार में लखीमपुर जाना चाहते हैं, लेकिन पुलिस हमें अपने वाहन में ले जाना चाहते हैं। और मैं उनसे कहा कि मुझे अपनी निजी वाहन में जाने दे और वो कुछ योजना बना रहे और मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ।